नमस्ते मेरे बच्चों, आज हम देखते हैं विषय हिंदी, उसमें पत्र लेखन देखते हैं। पत्र लेखन में उपयोजित लेखन कैसे लिखते हैं, आज हम देखेंगे। पत्र लेखन में अनौपचारिक पत्र लेखन और औपचारिक पत्र लेखन ऐसे दो प्रकार होते हैं। तो देखते हैं पत्र। पत्र के द्वारा हम अपनी भावनाएँ और अपने विचार को शब्दों माध्यम से लिखित रूप में किसी व्यक्ति तक पहुंचाते हैं। पत्र लेखन एक कला है। अपने विचारों को संक्षेप में प्रभावकारी ढंग से विषय के अनुरूप भाषा का प्रयोग कर पहुंचाना एक प्रकार का हुनर है। ऐसी हालत में पहले आजकल पत्र लिखने की आवश्यकता बहुत कम पड़ती है, फिर भी अपने खास व्यक्तियों, संबंधिता मित्रों तथा सरकारी कामकाज के लिए पत्र लिखने की आवश्यकता होती है। अब ईमेल से भेजे जाने वाले पत्रों में लिफाफे की आवश्यकता नहीं रही, इसलिए पत्र में भी पत्र भेजने वाले का नाम, पता, ईमेल आईडी लिखना होता है। अब आपको ईमेल भेजने के तरीके परिचित होना है। इस वर्ष में ईमेल ईमेल के प्रारंभ के अनुरूप पत्र लेखन की पद्धति अपनाई जाती है। तो देखते हैं अनौपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र किसे कहते हैं? व्यक्ति के रिश्तों और आयु के अनुसार संबोधन तथा अभिवादन लिखना चाहिए। शुरू में पत्र पाने वाले का कुशल क्षेम पूछना चाहिए। अनौपचारिक पत्र में विषय विवेचन की जरूरत नहीं होती। अपने उद्देश्य के अनुसार लेखन स्नेह सम्मान सहित प्रभाव शब्द में होना चाहिए। पत्र को समाप्त करते समय नीचे बाईं ओर भेज पत्र भेजने वाले हस्ताक्षर, नाम तथा पत्र लिखना चाहिए। अनौपचारिक पत्र लिखते वक्त क्या लिखना है? देखो बच्चों, दिनांक लिखना है, संबोधन, अभिवादन, प्रारंभ, विषय विवेचन, समापन, हस्ताक्षर, नाम, पता और आपको ईमेल आईडी भी लिखना है। ये हो गया अनौपचारिक पत्र। दूसरा प्रकार है औपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र किसे कहते हैं?
प्रति लिखने के बाद पत्र पाने वाला पद और पता लिखना चाहिए। फिर पत्र में विषय तथा संदर्भ का उल्लेख करना चाहिए। पत्र प्राप्त करने वाले प्रति आदर प्रकट करने के लिए महोदय संबोधन से संबंधित करना चाहिए। इसके बाद पत्र में विषय के अनुसार कुछ परिच्छेदों में अपना आशय प्रकट करना चाहिए। फिर पत्र के समाप्त करते समय नीचे बाई और पत्र भेजने वाले हस्ताक्षर उनका नाम लिखना चाहिए। देखो बच्चों, दो मिनट। देखो बच्चों, अभी देखते हैं औपचारिक पत्र में क्या लिखते हैं। औपचारिक पत्र में दिनांक, प्रति, विषय, संदर्भ, महोदय, विषय विवेचन, हस्ताक्षर, नाम, पता और ईमेल आईडी लिखना है। ये हो गया औपचारिक और अनौपचारिक पत्र के प्रकार।